Hey guys, this is Kapil Kadiyan, welcome back to once again. तो इस वीडियो में हम बात करेंगे important formulae for your board exam. तो चैप्टर Electrochemistry के वो सभी formulae डिस्कस करेंगे डिटेल्स के अंदर जो आपके एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करूंगा, यदि आप चैनल पर मेरे साथ फर्स्ट टाइम जुड़ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, और जिन बच्चों ने अभी तक हमारे हैंड रिटन नोट्स को डाउनलोड नहीं किया तो जल्दी से वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाके उन नोट्स को आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो हमारे पास जो फर्स्ट फॉर्मूला है सिंगल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल कि for electrode reaction of the type. अब हमारे पास रिएक्शन क्या है बेसिकली, यहाँ पर मेटल आयंस प्लस यहाँ पर number of electrons convert into the metal. अब ये किस में कन्वर्ट हो गए बेसिकली मेटल के अंदर, सॉलिड फॉर्म के अंदर। तो हमारे पास जो फॉर्मूला बनेगा E is equal to E naught minus two point three zero three divide by N F into R T log one by metal ions. अब इस केस में आपने समझना ये फॉर्मूला किसका है बेसिकली। तो यहाँ हमारे पास ई का मतलब क्या है, this is a electrode potential. E naught का मतलब हमारे पास क्या है बच्चों, यहाँ पर standard electrode potential, E naught हमारे पास स्टैंडर्ड इलेक्ट्रोड पोटेंशियल होगी। टी हमारे पास क्या है यहाँ पर, this is a absolute temperature. F हमारे पास क्या रहेगा, फैराडे कांस्टेंट, और एम एन हमारे पास क्या रहेगा, M N positive, this is a metal ions concentration. तो ये हमारे पास फर्स्ट फॉर्मूला है सिंगल इलेक्ट्रोड पोटेंशियल के लिए। अब ये आपको पता लग गया वन बाय वन। सेकेंड हमारे पास जो फॉर्मूला है electromotive force of a cell के लिए। अब इस केस में आपने समझना है E cell is equal to क्या होता है, E cathode minus E anode. अब इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं E right minus E left, या फिर इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं बेसिकली बच्चों E cell is equal to E reduction minus E oxidation. तो हमारे पास जो फॉर्मूला बनेगा E cell is equal to E naught cell minus two point three zero three R T divide by N F log metal ions anode metal ions cathode. अब इस केस में देखिए आप वंस अगेन फिर एक मैंने एक बिल्कुल डेरिवेशन के रूप में ये फॉर्मूला तैयार किया है। For a reaction of a type, reaction type हमारे पास क्या है ए ए, ये ए हमारे पास कोई भी कोफिशिएंट है, नंबर ऑफ मोल्स होंगे रिएक्टेंट के। अब ये हमारे पास नंबर ऑफ मोल्स है स्मॉल वाले, तो B convert into C C plus D D के अंदर कन्वर्ट हो गया। अब इस केस में जो रिएक्शंस हमारे पास बनेगी तो E cell is equal to E naught cell minus two point three zero three R T divide by N F log. अब यहाँ पर प्रोडक्ट, प्रोडक्ट की पावर क्या है हमारे पास ऊपर चली जाएगी सी, डी की पावर डी हो जाएगी, ए की पावर ए और बी की पावर क्या हो जाएगी बेसिकली बी हो जाएगी इस केस में। अब for a reaction of the type, अब एक नेक्स्ट रिएक्शन से लेके चल रहे हैं तो इस रिएक्शन के अकॉर्डिंग भी देख लीजिए हमारे पास एन कैपिटल एम और ये हमारे पास स्मॉल क्या है एम। अब एन की पावर एन पॉजिटिव, तो ये सेम रिएक्शन एन हमारे पास स्मॉल एम की power N positive plus M हमारे पास एन। अब इस केस में where valency of a metal is a different, जो वैलेंसी होती है बेसिकली मेटल की वो डिफरेंट होती है। तो फॉर्मूला क्या बनेगा हमारे पास E cell is equal to E naught cell minus two point three zero three R T, और यहाँ पर हमने क्या डाल दिया, यहाँ पर एम मल्टीप्लाई बाय एन।
और इंटू क्या आ गया एफ। अब लॉग हमारे पास m की पावर n पॉजिटिव की पावर n होगा और n की पावर हमारे पास बेसिकली क्या बन जाएगा, n पॉजिटिव और पावर बेसिकली चेंज हो जाएगी m। अब नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास है थर्ड वाला फॉर्मूला, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, Numericals पूछे जाते हैं work done in a cell के अंदर। अब वर्क डन इन सेल हम किसको डिनोट करेंगे, डेल्टा आर जी नोट से। This is a standard Gibbs energy for a reaction, या फिर हमारे पास work done is equal to किसके इक्वल होगा, minus N F E cell के। अब एन हमारे पास क्या है यहाँ पर, number of electron transferred, F क्या होगा यहाँ पर फैराडे कांस्टेंट, और ई सेल का मतलब क्या होगा यहाँ पर, this is a E M F of a cell. तो इसके ऊपर Numericals पूछे जाते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। उसके बाद नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास है बेसिकली फोर्थ फॉर्मूला कि एट इक्विलिब्रियम के लिए E cell is equal to zero. यदि ई सेल क्या हो जाता है, जीरो हो जाता है, तो हमारे पास E cell is equal to E naught cell minus two point three zero three divide by N F R T log K. अब यहाँ पर इसकी वैल्यू जीरो पुट कर देते हैं, तो जीरो पुट करेंगे तो बेसिकली ये वाला फार्मूला के इधर आ जाएगा। तो हमारे पास E cell is equal to two point three zero three divide by N F R T log K, ये हमारे पास क्या बन गया, लॉग के। अब इस केस में यदि लॉग के की वैल्यू निकालना चाहते हैं तो क्या करोगे, एन एफ को इधर मल्टीप्लाई कर दो, आर टी को नीचे ले आओ, टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री को भी नीचे ले आओ, तो log K is equal to क्या बन गया हमारे पास, N F E naught cell two point three zero three divide by R T. अब इस केस में यदि आपने लॉग को हटा के क्या लगा दोगे, एंटी लॉग, तो सेम फॉर्मूला वही रहेगा, K is equal to anti log N F E naught cell divide by two point three zero three R T. अब इस केस में बच्चों यहाँ पर देख लीजिए कि एट 25 डिग्री सेल्सियस की यदि बात करते हैं तो हमारे पास के इज इक्वल टू क्या होगा, एंटी लॉग। अब इस केस में सारी स्टैंडर्ड वैल्यू पुट कर देते हैं, आर गैस कांस्टेंट की वैल्यू पुट कर देते हैं, टेम्परेचर की वैल्यू 298 पुट कर देते हैं, तो हमारे पास क्या बनेगा, एन यहाँ पर E naught cell divide by zero point zero five nine one. अब इस केस में जो फॉर्मूला नेक्स्ट यहीं से रेडी बन गया हमारे पास, delta R G naught is equal to minus R T L N K. अब इसको हम बेसिकली किस में चेंज करेंगे, नेचुरल लॉग को बेस लॉग के अंदर, तो फॉर्मूला क्या बनेगा, delta R G naught standard Gibbs energy for, अब इस केस में minus two point three zero three, this is a gas constant, temperature और उसके बाद लॉग के। अब नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास है fifth formula for a concentration cell के लिए। अब सेल कंसंट्रेशन की बात कर रहे हैं तो E cell is equal to two point three zero three N F divide N F divide by हो गया, multiply by R T log C two divide by C one. अब ये सी और सी टू क्या है यहाँ पर, दिस इज ए कंसंट्रेशन, तो सी टू कंसंट्रेशन है हमारे पास इज ग्रेटर देन ऑफ किससे होगी, बेसिकली सी वन से। क्लियर हो गया ये भी। नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास सिक्स फॉर्मूला है, a cell reaction is a feasible. अब एक सेल रिएक्शन हमारे पास फिजिबल के लिए, तो इस केस में E cell is equal to क्या होगा, बेसिकली पॉजिटिव होगा, तो ये भी फॉर्मूला काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा।
नेक्स्ट हमारे पास है सेवंथ फार्मूला रेजिस्टेंस। रेजिस्टेंस क्या होता है हमारे पास? R is equal to rho L divide by A. अब यहाँ, यहाँ पर यदि बात करें unit of a resistance basically क्या होती है? ओम। एल हमारे पास क्या होगी? लेंथ। ए क्या होगा? Area of a cross section and this is a rho. इसको हम रो से रिप्रेजेंट करते हैं, इसको हम रेजिस्टिविटी बोलेंगे या फिर स्पेसिफिक रेजिस्टेंस बोलेंगे। नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास है बेसिकली रेजिस्टिविटी के लिए, जिसका नाम है स्पेसिफिक रेजिस्टेंस सेकेंड। और विद इन बेसिकली एसआई यूनिट के अकॉर्डिंग भी मैं आपको बता रहा हूँ यहाँ पर कि हमारे पास resistivity is equal to R A divide by L. यदि एल को हम वन मीटर कर देते हैं, एरिया को वन मीटर स्क्वायर कर देते हैं, तो हमारे पास रो इज इक्वल टू क्या बचता है? ओनली रेजिस्टेंस। अब इसके अंदर हमारे पास यूनिट ऑफ ए रेजिस्टिविटी क्या बनेगी? दिस इज ए आर की होती है हमारे पास ओम, और बाकी क्या बच गया? ओनली मीटर बच गया यहाँ पर, तो ओम मीटर इसकी एसआई यूनिट होगी रेजिस्टिविटी की। नेक्स्ट हमारे पास जो फॉर्मूला है फॉर्मूला नंबर नाइन कंडक्टेंस का। कंडक्टेंस को डिनोट करते हैं सी से भी और जी से भी, तो यहाँ हम जी से डिनोट करके चल रहे हैं, तो G is equal to inversely proportional to a resistance. अब यहाँ पर जी हमारे पास क्या है? कंडक्टेंस। आर क्या होगा बेसिकली बच्चों? रेजिस्टेंस। अब इसकी एसआई यूनिट भी देख लीजिए। SI unit of a conductance G is क्या होती है? वन बाय ओम, या फिर इसको हम क्या लिख देते हैं? ओम इनवर्स, या फिर क्या लिखेंगे? मोहो, या फिर क्या लिखेंगे इसको? साइमन। तो ये सारी यूनिट भी मैं आपको करा रहा हूँ जो आपके एमसीक्यू के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगी बेसिकली। नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास नंबर टेन फॉर्मूला कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी को डिनोट करते हैं कापा से, तो कापा इज इक्वल टू क्या होगा बेसिकली? वन बाय रो। अब इस केस में वेयर कंडक्टिविटी कापा से डिनोट करेंगे, रेजिस्टिविटी को किससे डिनोट करेंगे हम? रो से। अब इस केस में SI unit of a conductivity, kappa की एसआई यूनिट हमारे पास क्या थी बेसिकली यदि बात करते हैं बच्चों, तो kappa is equal to one by resistivity की एसआई यूनिट हमारे पास थी ओम मीटर। अब इस केस में ऊपर जाएगा तो क्या बन जाएगा? ओम इनवर्स मीटर इनवर्स, ये हमारे पास इसकी एसआई यूनिट आ जाएगी कंडक्टिविटी की। नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास है स्पेसिफिक कंडक्टेंस क्या होता है, तो इसके अंदर हमारे पास बेसिकली देखिए इस केस में conductivity is equal to one by resistivity. अब यहाँ से मैं पुट कर देता हूँ रेजिस्टिविटी की वैल्यू, तो वन बाय क्या होती है हमारे पास R A divide by L, L चला जाएगा ऊपर, तो कंडक्टिविटी अब ये वन बाय आर किसके इक्वल होता है basically this is a conductance के, तो G multiply by L by A. अब इसको हम बेसिकली एल बाई ए को क्या बोलते हैं, this is a cell constant. तो कापा इज इक्वल टू हमारे पास क्या आ गया, conductance multiply by this is a cell constant G star. अब यहाँ पर मैं वन बाय वन सभी को डिनोट कर रहा हूँ। कापा हमारे पास क्या है, स्पेसिफिक कंडक्टेंस, आर हमारे पास रेजिस्टेंस, जी हमारे पास कंडक्टेंस, एल बाई ए हमारे पास क्या रहेगा, this is a cell constant G star से, जिसको हम बेसिकली डिनोट करेंगे।
नेक्स्ट जो फार्मूला है बेसिकली बच्चों ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, formula number 12 cell constant, G star इसको हम कहते हैं। तो एल बाय ए होगा बेसिकली। अब इसको हम एल बाय ए को ही क्या, क्या लिख सकते हैं basically, kappa divide by G conductance, और वन बाय जी को हम क्या लिख सकते हैं, रेजिस्टेंस, इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होता है तो कापा मल्टीप्लाई बाय आर। तो ये हमारे पास फॉर्मूला बन गया सेल कांस्टेंट का। नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास है बेसिकली मोलर कंडक्टेंस का। तो इसको प्रॉपर डेरिवेशन के अकॉर्डिंग मैं आपको समझा रहा हूँ क्योंकि काफ़ी Numericals पूछे जाते हैं इसके अंदर। तो हमारे पास मोलर कंडक्टेंस को डिनोट करते हैं डेल एम से, is equal to conductivity multiply by किससे करेंगे आप यहाँ पर वी से। अभी हमारे पास volume of a solution containing 1 mole of a electrolyte, क्या कंटेन लेके चले यहाँ पर 1 मोल ऑफ ए इलेक्ट्रोलाइट। अब in case of a CGS system की यदि बात करते हैं तो del M is equal to हमारे पास kappa multiply by 1000 divide by M. अब यदि एसआई की बात करते हैं तो आप क्या लिखोगे, this is a del M is equal to kappa multiply by 10 की पावर माइनस थ्री एम। एम हमारे पास क्या होगी यहाँ पर मोलैरिटी ऑफ ए सॉल्यूशन होगा। नेक्स्ट हमारे पास जो फॉर्मूला रहेगा 14 फॉर्मूला, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है इक्वलेंट कंडक्टेंस के लिए। तो हम इसको डिनोट करेंगे डेल ई से, is equal to kappa multiply by हमारे पास वी। अब वी क्या होगा यहाँ पर, volume of a solution containing 1 gram of equivalent of the electrolyte. अब इस केस में यदि बच्चे बात करते हैं हम सीजीएस यूनिट की, तो हमारे पास del equivalent is equal to kappa multiply by किससे मल्टीप्लाई कर रहे हैं बेसिकली यहाँ पर 1000 डिवाइड बाय हमारे पास क्या रहेगा यहाँ पर, दिस इज ए एन, ये एन हमारे पास क्या है यहाँ पर normality. But in case of a SI unit, तो हमारे पास एसआई यूनिट के अकॉर्डिंग क्या बनेगा, this is a del equivalent, हमारे पास क्या होगा ये equivalent conductance is equal to kappa multiply by 10 की power minus three divide by N. N हमारे पास क्या रहेगी यहाँ पर नॉर्मेलिटी ऑफ ए सॉल्यूशन। तो ये एसआई यूनिट भी साथ में करनी है, फॉर्मूले भी आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का फॉर्मूला, जिसको हम डिनोट करते हैं अल्फा से। तो अल्फा इज इक्वल टू हमारे पास यहाँ पर क्या बन गया, this is a molar conductance of a any concentration del M C, और डिवाइड बाय क्या कर दिया हमने यहाँ पर डेल एम इन्फिनिटी। तो ये हमारे पास मोलर ऑफ कंडक्टेंस बन गई इलेक्ट्रोलाइट की इनफाइनाइट डाइल्यूशन के लिए। अब यहाँ पर आप देख सकते हो अल्फा का मतलब क्या है यहाँ पर degree of a dissociation, del M C का मतलब क्या है हमारे पास molar conductance at a any concentration C, और डेल एम हमारे पास नोट का मतलब है molar conductance of electrolyte at a infinite dilution. Next formula हमारे पास 16 फार्मूला बेसिकली किसका रहेगा, कोलरस लॉ का। अब कोलरस लॉ हमारे पास क्या होता है बेसिकली यदि बात करते हैं del infinity is equal to lambda C infinity plus lambda A infinity, C cation के लिए, ए हमारे पास एनायन के लिए। तो यहाँ पर हमने क्या लिख दिया, del infinity is a conductance of a electrolyte at a infinite dilution. यहाँ पर हमारे पास del C infinity ionic conductance of a cation at a infinite dilution.
उसके बाद lambda infinity A, this is the ionic conductance of a anions at a basically infinite dilution. अब इसमें एनायंस की बात कर रहे हैं तो काफ़ी इंपॉर्टेंट है कोलराउश लॉ भी। नेक्स्ट हमारे पास जो फॉर्मूला 17 की यदि बात करते हैं, आयनिक मोबिलिटी क्या होगी, it is a very important formula. Ionic mobility is equal to ionic velocity divide by potential gradient. अब इस केस में आयनिक वेलोसिटी हमारे पास बेसिकली क्या लेके चलते हैं, सी एम डिवाइड बाय एस। तो पोटेंशियल डिफरेंस, जो पोटेंशियल ग्रेडियंट होगा हमारे पास, potential difference in a volt divide by distance between the electrode in a centimetre. तो ये हमारे पास काफ़ी कंपटीशंस के लिए यूज होता है ये आयनिक मोबिलिटी वाला। नेक्स्ट जो फार्मूला है हमारे पास Faraday first law of electrolysis. अब ये वाला फॉर्मूला भी काफ़ी Numericals पूछे जाते हैं, तो इस केस में इसका फॉर्मूला रहेगा बच्चों हमारे पास W is equal to Z multiply by I multiply by T। अब जो W हमारे पास, this is the amount of a ions deposit, कि कितने आयंस डिपॉजिट हो रहे हैं इलेक्ट्रोड के ऊपर। Z हमारे पास इलेक्ट्रोकेमिकल इक्विवेलेंट, I हमारे पास करंट इन एम्पियर और T हमारे पास क्या रहेगा इन टाइम सेकंड के अंदर। तो ये फॉर्मूला भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। फॉर्मूला नंबर 19, तो देखिए इस केस में Z is equal to A divide by V F। अब इस केस में सबसे पहले आपने देखना है Z क्या है, this is a electrochemical equivalent, A हमारे पास एटॉमिक वेट डिवाइड बाय V हमारे पास वेलोसिटी, F हमारे पास क्या है यहाँ पर फैराडे कांस्टेंट, और जिसकी वैल्यू क्या होती है 96500 कूलाम। अब इज इक्वल टू किसके इक्वल होगा basically E divide by F के। E हमारे पास यहाँ पर मैंने अभी जस्ट आपको बताया इक्विवेलेंट वेट डिवाइड बाय क्या है फैराडे कांस्टेंट, और ये किसके इक्वल होगा वेट डिवाइड बाय चार्ज के, और चार्ज हमारे पास क्या होता है आई इंटू टी, ठीक है ना, करंट इंटू टाइम। तो ये फॉर्मूला भी काफ़ी यूज होता है Numericals के अंदर, तो इसको भी आपने डन कर लेना है। नेक्स्ट 20 फॉर्मूला हमारे पास है Faraday second law of electrolysis. अब इसका फॉर्मूला क्या है, W one divide by W two is equal to E one divide by E two. ये वेट होगा हमारे पास, ये क्या होगा, दिस इज द इक्विवेलेंट। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट फॉर्मूला है। नेक्स्ट फॉर्मूला हमारे पास 21 फॉर्मूला कि 1 मोल ऑफ ए इलेक्ट्रॉन किसके इक्वल होगा 96500 कूलाम के, और 1 फैराडे इलेक्ट्रिसिटी इसको भी हम बेसिकली कहते हैं। नेक्स्ट जो फार्मूला है 22 formula, this is a V Debye Huckel Onsager equation for a strong electrolyte. अब ये जो फार्मूला है बच्चों देखिए इस केस के अंदर del M is equal to del M naught minus A under root C. अब इस केस में डेल एम हमारे पास molar conductivity, this is a limiting molar conductivity, इसके ऊपर क्या आ गए लिमिटिंग मोलर कंडक्टिविटी। ए हमारे पास क्या है यहाँ पर कांस्टेंट, सी क्या रहेगा concentration of the solution. Next हमारे पास फॉर्मूला रहेगा बेसिकली 23 गैल्वेनिक सेल के लिए। अब गैल्वेनिक सेल की यदि बात करते हैं तो एनोड नेगेटिव होगा, ऑक्सीडेशन अकर होगा, कैथोड पॉजिटिव होगा तो रिडक्शन अकर होगा in case of a galvanic cell के अंदर। तो ये याद रखना है, काफ़ी बच्चे नेगेटिव पॉजिटिव में कंफ्यूज हो जाते हैं।
In case of a electrolytic cell की यदि बात करें तो एनोड क्या होगा उस केस में पॉजिटिव, कैथोड क्या होगा नेगेटिव। अब लास्ट जो फॉर्मूला हमारे पास है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, 25 फार्मूला सेल रिप्रेजेंटेशन। अब सेल रिप्रेजेंटेशन में बेसिकली बिल्कुल according to the salt bridge के एक प्रॉपर कराने वाला हूं इसके अंदर। तो देखिए इसके अंदर इन ए गैल्वेनिक सेल, हमारे पास यदि गैल्वेनिक सेल की यदि बात करते हैं, anode is kept on the left side, तो एनोड बेसिकली कहाँ पर होगी, लेफ्ट साइड के अंदर, और कैथोड कहाँ पर होगी, राइट साइड के अंदर। सेकेंड पॉइंट की यदि बात करें, electrode metal and electrolyte metal ions are separated by a vertical line, तो वो सेपरेट किसके द्वारा होंगे, एक वर्टिकल लाइन के द्वारा। तो ये हमारे पास क्या है, this is a electrode metal, और ये हमारे पास इलेक्ट्रोड मेटल आयंस जिसको हमने सी वन से डिनोट कर दिया। नेक्स्ट हमारे पास है इसी के अंदर थर्ड पार्ट कि salt bridge is denoted by a double vertical line. जो सॉल्ट ब्रिज बेसिकली यूज करेंगे सेल रिप्रेजेंटेशन के अंदर, उसको हम डबल वर्टिकल लाइन से रिप्रेजेंट करते हैं। तो आप देख सकते हैं दिस इज ए हमारे पास क्या है एनोड, ये एनोड क्या है मेटल, ये मेटल आयंस है हमारे पास। उसके बाद double vertical line this is a salt bridge, उसके बाद कैथोड आयंस, और ये हमारे पास क्या होंगे, this is a cathode metal. अब ये हमारे पास एक रिएक्शन दे दी आपको, और यही रिएक्शन एग्जाम्स में कई बार पूछी गई है। हमारे पास दिस इज ए क्या है, ये zinc solid plus copper two positive aqueous convert into a Z N two positive aqueous plus copper solid. अब इस केस में सेल रिप्रेजेंटेशन कर रहे हैं, तो सेल रिप्रेजेंटेशन का मतलब क्या है हमारे पास, दिस इज ए हमारे पास क्या आएंगे मेटल, और इसके बाद metal ions single vertical line, उसके बाद double vertical line salt bridge metal ions, उसके बाद हमारे मेटल आयंस किसके हैं यहाँ पर कैथोड के। कैथोड हमेशा राइट साइड में होगा, एनोड हमेशा कहाँ पर होगा, लेफ्ट साइड के अंदर, और इसके बीच में क्या लगा दोगे साल्ट ब्रिज, जो बेसिकली इलेक्ट्रॉन न्यूट्रलिटी को मेंटेन करके रखता है। तो ये थे हमारे पास टॉप मोस्ट इंपॉर्टेंट formulae जो आपके एग्जाम्स के लिए, आपके Numericals के लिए, आपके कंपटीशन एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो वीडियो को थैंक्स फॉर वाचिंग। तो मेरी तरफ से आप सभी को बेस्ट ऑफ लक। तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। बाय।